नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं कि आप सब स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। हम लोग दोस्तों रेशियो और प्रोपोर्शन आज से स्टार्ट कर रहे हैं, जो टॉप क्वेश्चन है, जो बार बार पूछे जाते हैं या फिर जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, हर टाइप का क्वेश्चन आपको इसमें मिल जाएगा। हम लोग 100 क्वेश्चन देखेंगे जैसा कि आप देख रहे होंगे। तो आज हम लोग जो दोस्तों उसका पार्ट 1 देखेंगे, ठीक। रेशियो एंड प्रोपोर्शन का आज हम पार्ट 1 देखेंगे और पार्ट 1 में दोस्तों चल रहे हैं, हम देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या लिखा है कि रोशन ने 11:8 के अनुपात में दो दोस्तों के बीच 4750 रुपए बांटे। यानी कि रोशन एक व्यक्ति है दोस्तों, ये अपने दो दोस्तों के बीच, मान लीजिए ए और बी के बीच 11:8 के अनुपात में दोस्तों कुछ रुपए इसने बांट दिया। अब 11 और 8 के अनुपात में बांटा दोस्तों, इसका मतलब 11 और 8 कितना हो गया। अगर रोशन के पास 19 रुपए रहे तो ये बढ़ जाए, लेकिन दोस्तों रोशन ने 19 रुपए नहीं बांटा, रोशन ने बांटा कितना दोस्तों, 4750 रुपए बांटा। इसका मतलब 19 का कितना गुना दोस्तों, 19 दूना 38, ठीक, 38 और 19 पचे 95 0, यानी कि 250 गुना दोस्तों अधिक बांटा। तो यानी कि बी का 250 गुना करेंगे दोस्तों, 25 अट्ठे 200 और आगे एक जीरो बढ़ा लेंगे, यानी कि बी का हिस्सा 2000 हो जाएगा और ए का हिस्सा करेंगे तो 250 करेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा। जब भी 11 से गुणा करना हो आप ऐसे ऐसे जोड़ते चले जाइए, तो 0 0 में 5 जोड़ेंगे 5 और 5 में 2 जोड़ेंगे दोस्तों 7 और आगे 2, ठीक, यानी कि 2750 रुपये ए का हो जाएगा और 2000 रुपये बी का हो जाएगा। कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों तो कमेंट करिएगा। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिएगा। कह रहा है करमबीर ने 19:11 के अनुपात में दो बेटे अमित और सुमित के बीच धन बांटा। जो करमबीर था वो अपने बेटों को, उसके दो बेटे थे, एक का नाम था अमित और एक का नाम था सुमित। 19:11 के अनुपात में इसने बांटा। कह रहा है कि अमित की हिस्सेदारी सुमित से 3600 रुपए अधिक है, यानी कि हम देख रहे हैं दोस्तों दोनों में कितना अंतर है, मतलब सुमित से कितना अधिक है तो 8 गुना, यानी कि 8 ज्यादा अधिक है, ठीक। अमित का जो भाग है वो सुमित से कितना ज्यादा है दोस्तों, तो अमित का जो भाग है वो सुमित से 8 ज्यादा है। कितना ज्यादा है? सुमित से 8 ज्यादा है। लेकिन ये कह रहा है कि 8 नहीं ज्यादा, कितना, 3600 ज्यादा है। कितना ज्यादा है दोस्तों, 3600 ज्यादा है। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि 8 का 3600 यानी कि भाग दे देंगे 8 से, तो 8 चौक 32, 8 पंचे 40 और 0, यानी कि 450 गुना। तो क्या कह रहा है व्यक्तिगत शेयर, तो 11 का दोस्तों जब 450 गुना करेंगे तो हमने कहा जब भी 11 से गुणा करना हो तो आप ऐसे जोड़ते चले जाइए। तो 0 0 में दोस्तों 5 जोड़ेंगे 5, 5 में 4 जोड़ेंगे तो 9 और 4 है, ये है दोस्तों, यानी कि 4950 रुपये हो गया किसका, सुमित का। और जब 19 में दोस्तों 250 का गुणा करेंगे तो याद रखिएगा कि क्या हो जाएगा, 19 में दोस्तों जब 250 का गुणा करेंगे तो 250 का 20 बार आप करिए, 19 नहीं 20 बार करिए, 20 बार करके एक 250 घटा दीजिए दोस्तों, वो 450। तो 450 का जब 20 बार करेंगे दोस्तों 45 दूना 90, 9000 हो जाएगा। और 9000 में 450 घटा देंगे दोस्तों तो 8550 रुपये आ जाएगा। कितना, 8550 रुपये, यही आ जाएगा आपका आंसर। यानी कि दोस्तों अमित का 8550 और सुमित का 4950 रुपये। कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताइए। आगे चलते हैं दोस्तों, अगले क्वेश्चन पर क्या कह रहा है कि एक स्कूल में 374 छात्र हैं, ठीक। लड़के और लड़कियों का अनुपात, बॉय और गर्ल का अनुपात दोस्तों 10:7 है, ठीक, 10:7 है। तो इसका मतलब दोस्तों 10 7 17 हो गया, ये कितना हो गया दोस्तों टोटल 17 हो गया। लेकिन 17 नहीं, कितने हैं 374, यानी कि 17 दूना 34, 17 दूना 34, ये 22 गुना ज्यादा है। तो बॉय कितना हो जाएगा दोस्तों, 22 दामा 220 हो जाएगा। और लड़कियां कितना हो जाएंगी दोस्तों, 22 सत्ते तो 154 हो जाएगा, ठीक। क्योंकि देखिए 20 सत्ते 140, 214 140 और 7 दूना 14, 140 में 14 और जोड़ देंगे दोस्तों 154 हो जाएगा। लेकिन कह रहा है कि 22 लड़कियां और आ जाती हैं दोस्तों, तो लड़कों में कोई परिवर्तन नहीं, लड़के 220 ही हैं, लड़कियां 22 और आ गई, तो 22 और आ गई दोस्तों, तो 54 2 56 और 56 में 20 जोड़ देंगे 76, यानी कि 176 हो गई दोस्तों। अब देखिए 11 91 11, 11 6 का 66, 11 दूना 22, 4 चौक 16, 4 पंचे 20, यानी कि अब जो नया अनुपात है वो कितना हो गया दोस्तों, 5:4 हो गया। कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताइए, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं। कह रहा है सचिन और सौरभ की आय का अनुपात इतना है, उनके व्यय का अनुपात इतना है, यदि वे प्रत्येक इतने रुपए की बचत करते हो, मतलब दोस्तों प्रत्येक इतने रुपए की बचत करते हो, इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि दोनों की बचत समान है। याद रखिएगा दोस्तों, अगर मैं कहूं कि आप 50 रुपए कमाते हैं, मैं 40 रुपए कमाता हूं, दोनों लोग जो है दोस्तों 10-10 रुपए की बचत करते हैं, यानी कि ये कितना खर्च करेगा दोस्तों, ये 40 रुपए खर्च करेगा और मैं कितना खर्च करूंगा दोस्तों, मैं 30 रुपये खर्च करूंगा। तो देखिए दोस्तों इसके बीच में अंतर कितने का है, 10 का है। इसके बीच में अंतर कितने का है, 10 का है। ठीक, या फिर आप इसको ना लेकर के एक और लीजिए दूसरा, इसमें जो कि सब 10 आ गया दोस्तों। मान लीजिए आप 50 कमाते हैं, मैं 40 कमाता हूँ, 15-15 रुपए दोनों लोग बचत करते हैं दोस्तों। तो इसका मतलब कि ये कितना खर्च करेगा दोस्तों, ये खर्च करेगा 35 रुपए। मैं कितना खर्च करूंगा दोस्तों, मैं करूंगा 25 रुपए। इसका मतलब दोस्तों इसका अंतर कितना है दोस्तों, 25 और 10 35 और 40 10 50। तो हम देख रहे हैं दोस्तों अगर किसी व्यक्ति की बचत समान है, क्या बोल रहा हूं दोस्तों सुनिएगा ध्यान से, अगर किसी व्यक्ति की बचत समान है तो, अगर किसी व्यक्ति की बचत समान है तो उनकी आय का अंतर, ये उनकी आय है दोस्तों, उनकी आय का अंतर उनके व्यय के अंतर के बराबर होगा। जी हाँ दोस्तों, उनकी आय का अंतर उनके बचत, उनके खर्च के अंतर के बराबर होगा। समझ में आया कि नहीं? यही नियम मैं इसमें लगाऊंगा प्रश्न में। क्या कह रहा है देखिएगा, सचिन थे और सौरभ थे, इनकी आय का अनुपात 3:7 है। आय की इनकम, इनकी इनकम का अनुपात 3:7 है। इनकी बचत, बचत का मतलब एक्सपेंडिचर, इनकी बचत का जो अनुपात है वो 2:9 है दोस्तों। ठीक, तो चलिए अब देखिए, मैंने कहा कि बचत दोनों की 6500 रुपए है। मैंने कहा दोस्तों कि जब भी इस तरह का प्रश्न आ जाए, जब भी इस तरह का प्रश्न आ जाए दोस्तों कि बचत दोनों का समान हो, तो हमने कहा कि दोनों का अंतर बराबर होना चाहिए। तो 3 और 4 का जब अंतर करेंगे, 3 और 7 का जब अंतर करेंगे दोस्तों, तो 3 और 7 का अंतर मिल जाएगा हमको 4। 2 और 9 का जब अंतर करेंगे दोस्तों, तो 2 और 9 का अंतर मिल जाएगा 7। तो हमने कहा कि अंतर समान होता है, इनकी इनकम का जो अंतर होगा दोस्तों, इनके एक्सपेंडिचर का जो अंतर होगा, खर्च का जो अंतर होगा, ये दोनों क्या होगा दोस्तों, समान होगा। यानी कि 4 और 7 को बराबर करने के लिए इसमें 7 से गुणा करेंगे और इसमें 4 से गुणा कर देंगे। तो जब इसमें 4 से गुणा करेंगे दोस्तों, ये 2 ना होकर के कितना हो जाएगा, ये 2 ना होकर के दोस्तों कितना हो जाएगा, देखिएगा, ये 2 ना होकर के 4 दूना 8 हो जाएगा, और ये 9 ना होकर के दोस्तों 9 चौक 36 हो जाएगा, तो ये 8 और 36 हो जाएगा। उसी तरह देखिए दोस्तों, ये 3 ना होकर के 3 सत्ते 21 और 7 सत्ता 49 हो जाएगा, ये 21 हो जाएगा और ये 49 हो जाएगा दोस्तों, ये 21 हो जाएगा और ये 49 हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, दोनों के बीच का अंतर समान हो गया। अब इसका मतलब क्या हुआ कि 21 रुपए आदमी कमा रहा है और 8 रुपए खर्च कर दे रहा है, तो कितना बचेगा दोस्तों, 13 बचेगा।
उसी तरह दोस्तों 49 रुपए कमा रहा है, 36 रुपए खर्च कर दे रहा है, तो कितना बचेगा दोस्तों, 13 रुपए बचेगा। देखिए समान आ गया कि नहीं। अब लेकिन ये 13 नहीं है दोस्तों, 13 नहीं है, ये कितना बचाता है, 6500 रुपए बचाता है। और 6500 का मतलब हुआ दोस्तों 13 गुणे 500, तो 6500 हो गया। तो सचिन की आय 21 रुपए है दोस्तों, तो 21 ना होकर के 21 का 500 टाइम, तो 5 इक्यानवे 5 और 5 दूना 10, यानी कि 10,500 रुपये हो जाएगा। और दोस्तों सचिन की आय और सौरभ का खर्च, सौरभ 36 रुपए खर्च कर रहा है, ठीक, यहाँ पे मैं करता हूँ, सौरभ 36 रुपए खर्च कर रहा है, तो 36 ना खर्च करके 500 गुना, यानी कि 5 6 30 की जीरो हासिल लेंगे 3, 5 3 15, 3 18,000 रुपए, ठीक। तो ये आ जाएगा हमारा आंसर दोस्तों कि सौरभ का खर्च 18,000 रुपए है और सचिन का जो आय है दोस्तों वो 10,500 रुपए है। कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताइए। इसमें केवल एक नियम लगा कि मैंने कहा दोस्तों कि अगर बचत समान कर रहे हैं तो इनकी आय का जो अंतर होगा, इनके बचत का, इनके खर्च का जो अंतर होगा वो दोनों क्या होगा दोस्तों, समान होगा। यही नियम लगा करके मैंने हल कर दिया है। जैसे अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों, P, Q और R के बीच, P, Q और R के बीच 3850 रुपए विभाजित करें ताकि P को, ध्यान समझिएगा यही लाइन में देख रहा हूं, P को Q और R का 4/7 मिले, P को Q और R का 4/7 मिले। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि अगर इसको 7 रुपए मिल रहा है तो इसको 4 रुपए मिलेगा। फिर देखिए Q को P और R का, यानी कि Q को P और R का 5/9 मिले, इसका मतलब इसको अगर 9 मिल रहा है, इसको अगर 9 मिल रहा है तो इसको कितना मिल रहा है दोस्तों, इसको 5 मिल रहा है। अब देखिए यहाँ पर अगर मैं P Q R निकालूं, दोनों तीनों का योग निकालूं दोस्तों, तो क्या हो जाएगा, 7 4 11 हो जाएगा और यहाँ 9 5 14 हो जाएगा। तो देख रहे हैं दोस्तों भाई धन तो एक ही है ना, तो P plus Q plus R में बटेंगे तो समान बटेगा ना भाई। अगर यहाँ पे 11 आ रहा है तो यहाँ भी 11 होना चाहिए, यहाँ 14 आ रहा है तो यहाँ भी 14 होना चाहिए। यानी कि दोस्तों इसको बराबर करने के लिए इसमें मैं 14 से गुणा कर दूंगा, इसमें मैं 11 से गुणा कर दूंगा, तो ये हमारा देखिए दोस्तों इसमें 14 से गुणा करेंगे तो ये 4 न होकर के दोस्तों 14 चौको 56 और ये 7 न होकर के दोस्तों 14 सत्ते 98 हो जाएगा। ये 14 चौको 56 हो जाएगा दोस्तों और ये 14 सत्ते 98 हो जाएगा दोस्तों, यानी कि ये 56 और ये 98 हो जाएगा। उसी तरह दोस्तों 14 इंटू 11 करेंगे दोस्तों तो 14 इकन्नम 14, 14 इकन्नम 14 और एक 15, यानी कि दोस्तों ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा 154। फिर देखिए दोस्तों अब इसको जब बराबर करेंगे तो यहाँ 11 से गुणा करना है तो 11 पचे 55 हो जाएगा और ये 11 नवा 99 हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये 55 हो जाएगा और ये 99 हो जाएगा। अब देखिए हमको निकालना किसका है, r का हिस्सा निकालना है। तो देखिए ये p plus are है, p plus are में से अगर हम p घटा देंगे तब भी हमको मिल जाएगा, q plus are में से अगर हम q घटा देंगे तब भी मिल जाएगा। तो देखिए जब q plus are में से q निकालेंगे तो 98 में से 55 निकालेंगे तो 43 आएगा। कितना आएगा दोस्तों, r जो आ जाएगा, r आ जाएगा दोस्तों 43। अगर हम इसको इसको करें दोस्तों तो 99 में से 56 घटाएंगे तब भी दोस्तों 43 ही आएगा। इसका मतलब दोस्तों, इसका मतलब ये हुआ कि कितना मिल रहा है दोस्तों, एक मिनट रुकिएगा दोस्तों, r का मान हमको मिल रहा है 43। अब देखिए p plus Q plus R जो है, ये जो 154 है, 154 नहीं है दोस्तों, कितना बांट रहे हैं, 3850 रुपए बांट रहे हैं। कितना, 3850 रुपए बांट रहे हैं। इसका मतलब कि ये कितना गुना है दोस्तों, तो 15 दूना 30, ठीक, तो ये कितना हो गया दोस्तों, 308 हो गया। घटा देंगे तो 77 हो जाएगा, यानी कि 770। तो 770 का मतलब ये हुआ दोस्तों कि 154, 14 पंचे 70, तो 5 बार जाएगा दोस्तों, ठीक, तो 5 बार जाएगा तो ये हो जाएगा 3850, यानी कि 154 ना होकर के 25 गुना है, तो ये 43 ना होकर के दोस्तों 43 का 25 गुना हो जाएगा, यानी 25 तिया 75 की 5, ऐसे लगे 7, 25 चौको 100 और 7 यानी कि 107। जो हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों, जो हमारा आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा 1075, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताइए, कमेंट करिएगा। कहीं भी समझने में अगर समस्या हो तो कमेंट करिएगा, ठीक। हमने क्या किया, P plus Q plus R हमको 154 दिया था, लेकिन 154 नहीं है दोस्तों, ये 3850 है। तुलना कर लिए दोस्तों, 25 गुना था, इसीलिए मैं 43 का 25 गुना कर दिया, 1075 आ गया। समस्या हो दोस्तों तो एक बार वीडियो बैक करिएगा, फिर से देखिएगा। आगे चलते हैं, कह रहा है कि 2430 रुपये तीन व्यक्तियों A B C में विभाजित करें कि उनके शेयर क्रमशः 5 रुपये, 10 रुपये और 15 रुपये कम हो जाते हैं, तो शेष हिस्सा 3:4:5 के अनुपात में होगा। तो एक बार ये लगाने का प्रयास करिएगा दोस्तों, ठीक। फिर ये सारे प्रश्न दोस्तों हम कब बताएंगे, कल बताएंगे, ठीक। तो कहीं भी कोई भी दिक्कत हो दोस्तों तो कमेंट करिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। और याद रखिएगा, अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक और कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों, और इसको अपने साथियों के साथ शेयर भी करिएगा। तो नमस्कार, जय हिंद।